प्यारे बच्चों पिछले वीडियो में हमने बहुबुज के अंत्य कोनों का योग सिखा था इस बार हम बहुबुज के अंत्य कोनों को ज्याद करना सिखें कि किस परकार से हम कोई कोण देई दिये हुए होगी और कुछ छोड़ दिये गए होगे तो उन्हें हम किस परकार से ज्याद कर सकते हैं तो यहां पर जैसे एक चोत्रबुज हमारे सामने हैं जिसके च्यार को हैं यह कौन असी डिगरी है यह एक्स एक्स हमें निकालना है ज्याद करना है यह 95 डिगरी है और इसका मतलब आप समझ छेकार्ण के बगेर नंबर काठ लिये जाते हैं तो करण जूर देना है कि चत्रुभुज लिखते ना चत्रुभुज के अंते कोणों का योग कितना होता है 360 डिगरी होता है अब इनको जोड़ दो इस साइड यहां हम जोड़ेंगे 255 डिगरी इसका जोड़ा जाएगा और इस प्रकार से हम प्रशन हमारे पास आ सकता है पहले प्रकार अब दूसरे प्रकार का प्रशन किस प्रकार से आएगा दूसरे प्रकार का प्रशन मेरे पास इस प्रकार से आ सकता है कि हम यहां पर इस एक्स का मान गयात करें जो पंच-बुज दे रखा है इसमें दो पूण दे रखे हैं एक सो डिगरी एक सो डिगरी लेकिन यह वाड़ा इसको मैंने वाई नाम दे दिया इसको मैंने जैड नाम दे दिया कुछ भी आप दे सकते हैं तो हम सबसे पहले तो वाई और जैड को ही निकाल देंगे तो मैं यहां लिखूंगा वाई जमा 70 डिगरी बराबर है 180 डिगरी क्यों पीछे हमने पड़ा है कि इन दोनों कोना बाज़ोड एक सोची क्यों होता क्योंगी यह क्या मुणा रहे हैं कि रैखिक यूग मुणा रहे हैं कारण देना पड़ेगा कारण के बगार नंबर कड़ सकते हैं यह ध्यान रहे तो पहले वाई निकालेंगे 180 डिगरी माइनस 17 डिगरी तो वाई मेरे पास कितना आ गया 110 डिगरी पहला वाई निकल गया अब इसी प्रकार जैड और पचेतर को भी जोड़ेंगे जैड जमा पचेतर डिगरी बराबर क्या आएगा 180 डिगरी कारण क्या देंगे रैकिक यूब वही कारण देंगे अब जैड बराबर कितना आ गया 180 डिगरी यह पचेतर डिगरी दो जाके माइनस हो जाएगा 105 डिगरी अब मेरे पास Y भी आ गया और Z भी आ गया अब Y, Z दुनों आ गई हैं ये दुनों हैं तो हमें X का मारे निकल ला है तो अब पंच गुज के पंचों कोणों का जोड हम ले लेंगे लेंगे X जमा 100 डिगरी जमा 110 डिगरी जमा एक क्या था मेरे पास Y और एक क्या था Z बराबर कितना आएगा पंच कोण है पंच गुज आए है तो पंच अंतर कोणों का जोड पंच घटा दो क्या बच गया तीन और तीन को 110 से गुणा करेंगे अठा रहत ये 54 और 10 पांच सो 40 डिगरी यहां कारण क्या देंगे कि पंच गुज पंच गुज के अंतर कोणों का योग क्या होता है 540 डिगरी होता है अब यहाँ पे हम X जमा 100 डिगरी जमा 110 डिगरी Y कि जगा मेरे पास क्या था 110 डिगरी Z कि जगा है 105 डिगरी पराबर है पान्सों चालिश दिगरी उसको रख देंगे X और Y और Z के माना में यहां से मिले Y 110 दिगरी, Z 105 डिगरी तो X जमा, इन सभी को आपस में जोड़ें यहां देगा 425 डिगरी पराबर है 540 डिगरी और जब हम यहां पर जोड़ करेंगे करो, X जमा 45 डिगरी उधर चला गएगा तो यहां से X बड़ाबर कितना आगया 115 डिगरी मेरे पास क्या आगया इसका आंस्वर आगया बढ़ी आसानी से इसको निकाल सकते हैं देखा ना, पहले हम यह रहाखी गयों मैंने इसलिए रहाखी गयोंगा पहले करवाया था आपको कि उसकी जरूरत पड़ेगी और यहां यह जरूरत पड़ेगी पहले रही कि उसे अंदर वाले कोन गयात कीजिए फिर पांचों कोनों का जोड़ पांचों चालिस के बना पर रखे X कमान बढ़ी आसानी से हम निकाल सकते हैं एक प्रशन हमारे पास इस प्रकार से गया सकता है अच्छा हर बार एक्ष नहीं लेंगे हम अब की बार Y लेकर देख लिखते हैं यह Y है अब इसमें आप ध्यां से लेखें कि हर भुजा के उपर एक सिंगनल लिसान लगा हुआ है यदि इस प्रकार की कोई आकरती आजे वो पंच मुझ में आजे वो त्री मुझ में आजे वो सट मुझ में आजे सभी बुजाओं पर यदि एक थी मिसान लगा हुआ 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 सभी बुजाओं पर यदि इस प्रकार का निशान आ जाए तो इसका मतलब सारे के सारे मुझाएं बराबर हैं और सारे के सारे कौन भी बराबर हैं वो एक सम बहुपुझ है अर खात यदि ये वाई डिग्री है तो ये कौन भी वाई होगा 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 तो मैं क्या लिखूंगा फजह मचे भी जमा करने। केतना गया साथ सो 250 डिकरी 16 से गुणा किया है । कारण कर लिखेंगे कि 6 भुज 3 nell' को जोड क्या होता है वह पूरा लिखना है मैंने छोड़ दिया अभी वाई सभी को जोड़ेंगे कितना हो गया 6y बराबर है 720 दिगरी और यहां y क्या आजएगा 720 दिगरी बटे 6 भाग देना चैसे चैसे बाग दे सकते हैं इतना आजएगा बाग देने कबाद 120 दिगरी तो y का मान हमारे पास क्य अब रहा जाएगा 120 दिगरी एक प्रकार का प्रशन हमारे पास प्रकार से आसकता है कि हमें किसी त्रीबुज के अंत्य कोन दे वह होगे और उसका उसके जो अलग पर निकाल लेंगी हम देखेंगे पहले निकालना है हमें x जम्म वाई जम्म जम्म जैड यह x है यह y है यह मना रहे हैं मतलब X में दी आसी डिगरी जोड़ूं क्या जगा आपके अंडीक के यूग मं ये रैखिक को बना रहे हैं तो x पराबर 180 degree minus 80 degree कटा गो एक्स पराबर उपना गया 100 degree एक्स आगया हमारे पास 100 degree अब y के साथ नी देखो ये 70 degree combination बना रहा है बिल्कुल y रैखिक को गम तो इसमें अब लेंगे y जमा 70 degree पराबर है 180 degree ये दी क्या बना रहे हैं रैखिक योगम बना रहे हैं क्या बना रहे है रैखिक यूगम तो वाई ब्राबर क्या गया है से 170 degree गटा सत्था ड़्य ब्राबर है कितना आ जला एक्सो दास दिगरी घटाएंगे तो 110 दिगरी आ लिए अब तीसरा जैड के साथ 30 दिग्री बना रहा है तो Z जमा 30 दिग्री भी क्या बना रहा है 180 दिग्री बना रहा है क्या बना रहा है वो कारण क्या देंगे रैखिक यूगम क्या देंगे रैखिक यूगम तो Z बराबर क्या गया X plus C degree minus 30 degree तो Z गराब मेरे पास क्या आजगा 150 degree अब X मेरे पास 100 degree, Y 110 degree और Z 150 degree को हम यहाँ पे रख देंगे 100 degree जमा 110 degree जमा 150 degree और 39 को जोड़ेंगे तो कितना आजगा 360 degree तो हमारे पास जो बाहर कौन है X, Y और Z तीनों का जोड़ है वो क्या आया है 360 degree आया है तो आसा है इस प्रकार के प्रशनिया आपको समझ में आए होगे अब यह प्रशन कीजिए और अपने अध्यापको को दिखाए प्राशन कीजिए गरैंग्या में आपकोड़гов